बहुत कुछ काम किया, for which मैं बहुत प्राउड फिल करती हूँ, और बहुत करना है, इसके लिए यहां पर और पांच साल मुझे मिला है, मैं मेरा सवभागिया है, मिला है, मुझे प्रदान मंतरी जी ने सब ये दिया है वापस, अमिच्छा जी ने, अनड़ा जी ने, योगी जी ने, उन सब के साथ होने की वज़े से, मैं बहुत अच्छा डेवलप कर दिया है, अभी तक, अभी बाकी कुछ है, लेक चावरासी कोस परिक्रमा, यमना का शुद्धिगरन, गर्ल्स एडुकेशन के लिए कुछ सेंटर्स बनाने हैं, प्लस कुल्च्छल अक्टिविट अच्छल पर्देश में आप कितने सीटों के उमीद कर रहे हैं, क्या पिछली बार जितनी भाजपा जीती थी असी में, क्या उसे भी जादा नमबर इस बार आने को उमीद हैं? शे लग, साथ लग तब बोल रहे हैं, हम जीतेंगे बहुत अच्छी से, जो पहले से भी ज्यादा मतों से जीतें तो वेरी नाइस, पट आई रिक्वेस्ट अल पबलिक तो गोण वोट, ज़रूर चब्वीस को भी हो, पूरा एलेक्शन जो कर रहे हैं, उसमें सब लोग भ और एक सवाल, स्री कृष्ण जन्म भूमी को लेकर है, कि यहाँ पर जो भब मंदिर के निर्माद की जो एक परिकलतना आपने भी बात की है, तो उसको लेकर जो बिवाद है, यहाँ पर आप चाहते क्या है, ने ने देखिए, वो कृष्ण जन्मस्तल का जो है, वो कोर्ट म हमारा कॉरिडर बनाने का बांके बिहारी बंदर का, वो बहुत कंजस्टर है वो जगा, उसका बहुत सुन्दर बनाने का हम लोग प्लान कर रहे है, वो स्टार्ट हो जाएगा वो काम, लेकिन जिस पर साय उध्या में बाप मंदिर बना था, क्या आप चाहते हैं कि यहाँ म पुली नहीं है, पूरा हमारा नहीं है, तो उसके लिए प्रयास चल रहा है, तो जैसा बनेगा, जैसा भगवान के आदाइश होगी, वैसे होगा. पर एक आखरी सवाल की, इंडिया एलाइंस जो है, कितने बड़ी चुनौती बानते हैं, दो हजार चौविस में लोग सभा चुनाओं में भारती जन्ता पार्टी के लिए कितने बड़ी चुनौती हैं? कर बोल रहे हैं कि हमें दो, वो क्या करेंगे, क्या किया उन्होंने आज तक? आखरी सवाल की भाजपा 400 पार का नारा है, 400 पार होगा? 400 पार होगा, जी.